Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening और जिस भी वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं, मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्व तक। अगर आप लोग cbsE बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल, और अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो आप लोगों के लिए है Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको प्रोवाइड की जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस तो कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। इतना ही नहीं, अगर आप हमारे ई बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज पढ़ना क्या है। सर आज पढ़ना है class ninth mathematics introduction to Euclid geometry, जो कि आपका चैप्टर नंबर फाइव है। उसमें अब हम बात करेंगे Chapter Overview और introduction की। तो sir introduction to Euclid geometry शुरू हो गया, मतलब कि सर नया चैप्टर शुरू हो गया। अरे हाँ भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी से देख लेते हैं। तो इन दिस चैप्टर में Chapter Overview हम लोग क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं। अब सर ये जो चैप्टर है इसको हमें को पढ़ना कैसे है, मतलब सबसे पहले हम क्या देखेंगे, उसके बाद हम क्या देखेंगे, ये सारी चीजें ना। तो आ जाओ, क्योंकि चैप्टर बिल्कुल एकदम कैसा है, थ्योरेटिकल है भाई, बिल्कुल थ्योरी से भरा हुआ ये चैप्टर है, जिसको आपको चाय की चुस्की के साथ पीना पड़ेगा और साथ साथ में इसको देखना पड़ेगा। मतलब कि मूवीज देखते ना हम लोग, पॉपकॉर्न खाया और साथ साथ में हम लोगों ने क्या मूवीज देखते थे। बस आपको यही काम इसमें भी करना है, लेकिन दिमाग खोल के करना है भाई। आप मस्त से चाय पियो, बिस्किट खाओ और खाना खाओ, लेकिन ये वीडियो को जरूर देख लेना। कॉपी पेन की जरूरत ज्यादा नहीं पढ़ने दूंगा, बस थोड़ा बहुत जहां जहां पर स्क्रीनशॉट लेते रहना और अच्छे से नोट्स बना के कमेंट में बता देना कि केटीक्यू डन। केटीक्यू मतलब किशोर तेजवानी क्वेश्चन यही था कि आपको अच्छे से नोट्स बनाने। क्लियर है? चल अब सर जब हम लोग introduction इसका पढ़ेंगे तो सर हमें introduction में इसके अंडर क्या क्या पढ़ना है। सर इसके अंदर हम लोग समझेंगे कि यार ये यूक्लिड ज्योमेट्री होता क्या है, और सर ये यूक्लिड है कौन, ये यूक्लिड है कौन, और इसने क्या क्या स्टेटमेंट्स दिए, इसने क्या क्या डेफिनेशन दी, ये स्टेटमेंट होते क्या है, समझ गए। तो ये सारी चीजों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे introduction में। साथ ही साथ यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि यार इसने जो ज्योमेट्री में बहुत ज्यादा क्या दिया है, हाथ दिया। इसका ज्योमेट्री में सबसे बड़ा हाथ है यूक्लिड का, ये बात ध्यान रखना। उसके बाद हम लोग समझेंगे इसी के एक्सियम्स और पोस्टुलेट, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे ncert एग्जांपल्स को, और फिर हम लोग समझेंगे एक्सरसाइज 5.1 को, फिर हम लोग इसकी समरी करेंगे, और फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, और फिर कंप्लीट चैप्टर रिवीजन के साथ आपका ये चैप्टर मस्त तरीके से क्या हो जाएगा सर, खत्म हो जाएगा। तो चलो शुरू करें, क्या शुरू करते हैं सर? तो आ जाओ शुरू करते हैं।
अब सर यहां पर जैसे कि आपने बताया कि एकदम सर एक कप चाय बनवा लूं, एक आप पियोगे क्या किशोर सर? मैंने बोला दो कप बनवा लो, साथ में ही बाजू में ही बैठा हुआ हूं। अरे यार सामने ही तो देख रहे हो ना, तो दो कप चाय तो बनते ना, एक आप पियोगे एक मैं पीऊंगा। क्लियर है? क्लियर है सर। तो दो कप चाय बनवा लो और साथ साथ में इसको भी देखते जाओ। अब आ जाओ, जब तक चाय बन रही है तब तक इधर देख लो। Sir the word geometry comes from the Greek word, जिसका मतलब क्या है आपके पास जियो। मतलब कि ज्योमेट्री कहां से आया है भैया? ग्रीक वर्ड जियो से आया है, जिसका मतलब है क्या आपके पास अर्थ। अरे ये जियो वाला जियो नहीं है, ये आपका ज्योमेट्री वाला जियो है, जिसका मतलब क्या होता है अर्थ। और आपका मेट्रिन जिसका मतलब क्या होता है आपके पास मेजरमेंट या तो फिर टू मेजर। क्लियर है? Geometry appears to have originated from the need of measuring lines. मतलब कि ज्योमेट्री की जरूरत क्यों पड़ी हमें भैया? लाइंस वगैरह को मेजर करने थे, इसलिए हमें किसकी जरूरत पड़ी? इसलिए हमें जरूरत पड़ी हमारे किसके? ज्योमेट्री की। ठीक है, ये बात आ गई sir. This branch of mathematics was studies in various forms in ancient civilization. तो ये जो ब्रांच था ना मैथमेटिक्स का, मतलब कि ज्योमेट्री एक ब्रांच है मैथमेटिक्स की, तो इसलिए हमने इसको पढ़ा क्योंकि इसका एंशिएंट सिविलाइजेशन में काफी ज्यादा क्या था, यूज था। अभी भी ऐसी बात नहीं है। तो ये बात तो सर क्लियर हो गई। इसमें हमने ये समझा कि ज्योमेट्री का मतलब क्या होता है, जियो का मतलब होता है आपका अर्थ और मेट्रिन का मतलब होता है आपके पास मेजर करना। ज्योमेट्री कहां से ओरिजिनेट हुई थी भैया? ज्योमेट्री इसलिए ओरिजिनेट हुई क्योंकि हमको लाइंस को मेजर करना था। अब लाइंस को कैसे मेजर करते थे? तो ज्योमेट्री की मदद से मेजर करते थे। ये ब्रांच मैथमेटिक्स का पढ़ा गया है various form of ancient civilization में। The Greeks developed geometry in a very systematic manner. जो ग्रीक्स थे, मतलब कि पुराने जमाने के जो लोग थे, वहां पर क्या करा इन लोगों ने, ज्योमेट्री को ऐसे सिस्टमैटिक मैनर में पढ़ा। देखो तीन ग्रीक मैथमेटिशियन थे यहां पे आपके, जिनका नाम क्या क्या है, अरे थेल्स, ठीक है, थेल्स है, पाइथागोरस है और आपके Euclid contributed a lot on geometry. तो थेल्स थ्योरम आपने बहुत ज्यादा पढ़ा होगा, इसको तो आप जानते ही हो बहुत अच्छे तरीके से। क्या? अरे पाइथागोरस, अरे याद है ना, हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। कहते तो ये अलग है, लेकिन हम उसको एच स्क्वायर बराबर P square plus B square लेके चलते हैं, ठीक है। और सर यूक्लिड, यूक्लिड ने काफी ज्यादा क्या दिया भैया, अपना योगदान दिया ज्योमेट्री में। तो इतने पेज में कोई भी दिक्कत नहीं, कोई भी कष्ट, तकल्लुफ, परेशानी, चेष्टा, डिफिकल्टी, कठिनाई बिल्कुल भी नहीं है। तो एक जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया क्या? हो गया सर। बस अब आ गया जाओ। इसके बाद सर क्या हुआ, इसके बाद थेल्स आए, क्योंकि हम लोगों ने ये चीज देखी अभी कि आप लोगों को तीन लोगों ने बहुत अच्छे से क्या किया, ज्योमेट्री में योगदान था। कौन कौन? थेल्स, पाइथागोरस और आपके कौन, यूक्लिड। अब थेल्स भाई साहब क्या बोल के गए वो देखो। Thales prove that a circle is bisected by its diameter. कौन सी नई बात है ये कि भैया एक आपके पास अगर सर्कल है तो सर्कल को कौन बाइसेक्ट करता है, उसकी डायमीटर बाइसेक्ट करती है।
Prove that a circle, circle is bisected by its diameter, ये तो हमें मालूम है। तो इनको इन्होंने क्या करा था, प्रूफ करा था। Pythagoras developed the theory of geometry to a great extent. Pythagoras ने आपका क्या ज्योमेट्री के बारे में बहुत अच्छे से बताया। Euclid introduced the method of proving mathematical result by using deductive logical reasoning and previously proved result. इसका क्या मतलब है, जैसे कि मान के चलना आप, थेल्स का बात तो क्लियर हो गया, पाइथागोरस की बात भी हमें क्लियर हो गई कि उन्होंने ज्योमेट्री के बारे में काफी अच्छे से बहुत ज्यादा डीप में बताया। अब यूक्लिड का क्या कहना था, यूक्लिड का कहना था, Euclid introduce the method of proving mathematical result by using deductive logical reasoning and previously proved result. मतलब कि अगर आपको कोई भी चीज को प्रूव करना है तो आप उस चीज को ऐसे प्रूव कर पाओगे कि कोई पुरानी चीज की मदद लेके। आपको अगर कोई चीज को प्रूव करना है तो जो ऑलरेडी चीज प्रूव है आप उसकी मदद लेके उस चीज को क्या कर पाओगे, प्रूव कर पाओगे। सिंपल सी बात है, कोई चीज को प्रूव करना है तो कोई एक अच्छी सी चीज को लेके आप उसको प्रूव कर दो, ठीक है, किसी की मदद लेके आप उसको क्या कर दो, प्रूव कर दो, ठीक है। The geometry of plane figure is known as Euclidean geometry. ध्यान से समझना, तो जो ज्योमेट्री में हम लोग प्लेन फिगर्स पढ़ते हैं, प्लेन फिगर्स का मतलब है जैसे टू डी फिगर्स पढ़ते हैं, जैसे कि स्क्वायर हो गया, ट्रायंगल हो गया, ट्रेपेजियम हो गया, ये सारे क्या टू डी फिगर्स है। तो इनको हम क्या बोलते हैं, यूक्लिडियन ज्योमेट्री बोलते हैं। इसकी फेमस एक बुक है, फेमस, बड़ी फेमस बुक है, जिसका नाम है आपके पास एलिमेंट्स। भाई बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, ये यहां से क्वेश्चन बन के आते हैं आपके एमसीक्यू में। तो इसकी एक फेमस बुक है जिसका नाम है एलिमेंट्स, वो डिवाइडेड है भैया किसमें, थर्टीन चैप्टर्स में। अब 13 chapters contains wonderful result on geometry. 13 के 13 चैप्टर काय के ऊपर है भैया, ज्योमेट्री के ऊपर है। अभी आपको नाइन्थ क्लास में टोटल 12 चैप्टर पढ़ने ना, लेकिन इसकी बुक में सिर्फ एक जो बुक थी ना एलिमेंट्स नाम की, उसमें 13 चैप्टर थे और 13 चैप्टर पूरे ज्योमेट्री के थे। तो आप समझ लो भाई, माहौल बहुत तगड़ा था उस टाइम पे, ठीक है। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। तो Euclid summarised word of geometry as definition. देखो यूक्लिड्स ने क्या करा, समराइज्ड किया, किसका काम किया, किस पर, ज्योमेट्री पर, और उसने कुछ डेफिनेशंस बना के दी। A few of them are given below. अब यहां पे कुछ डेफिनेशंस यहां पर है। अब आप समझना, आप बोलोगे यार कि सर ये सारी चीजें तो हमें मालूम है, फिर हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं इसके बारे में। अरे पहले की बात है, पहले की बात। अभी आपको पहले के जैसे लोगों की तरह सोचना है, मतलब कि वो जो आदिवासी वो लोग होते थे ना, अभी थोड़ी देर के लिए हमको वही मानना है, है तो नहीं, उससे भी उससे भी अच्छे लोग हैं हम लोग, लेकिन हमको थोड़ी देर के लिए यही समझ के चलना है कि हम लोग कौन है भैया, आदिवासी लोग हैं, हमें हु हु हा हा करना है और हमें ये सब के बारे में कुछ भी नहीं मालूम। मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं, और इन सब के बारे में हमें क्या करना है, पढ़ते चलना है, ठीक है। अब, अब मैं आपको समझा रहा हूं, आपको पॉइंट के बारे में भी कुछ नहीं मालूम है, ठीक है। तो आप यूक्लिड आपको समझा रहा है और यूक्लिड की बात है मैं आपको समझा रहा हूं। तो यूक्लिड का कहना है point is that which has no part. Point क्या चीज है कि किसी का पार्ट नहीं है। पॉइंट क्या है भैया, एक वो चीज है जिसका कोई पार्ट नहीं है, ठीक है। पॉइंट आप ऐसे बना सकते हो, पॉइंट आप ऐसे बना सकते हो, पॉइंट आप ऐसे बना सकते हो। तो ये सारे क्या है आपके पॉइंट्स है, क्लियर है। लाइन is ब्रिटलेस लेंथ, मतलब कि एक लाइन अगर आप लोग बनाओगे, एक लाइन अगर आप लोग बनाओगे तो उसकी ब्रेड्थ नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ उसकी क्या होगी भैया, लाइन की लेंथ होगी, ब्रेड्थ नहीं होगी। तो लाइन एक ब्रेड्थलेस लेंथ है, ये, ये आपका एग्जांपल है, मतलब कि इसकी ब्रेड्थ आपके पास नहीं होगी। इसकी अगर ब्रेड्थ की बात करोगे तो वो आपके पास क्या होगी भैया, वो आपके पास नहीं होगी। तो ये पॉइंट भी समझ गए। The ends of a line are points. अब देखो लाइन के एंड्स, लाइन के एंड्स को इसने क्या बोला भैया, लाइन के एंड्स को पॉइंट बोला। अरे सीधा सीधा लाइन सेगमेंट बोल देता ना भैया इसको। अरे पहले के लोग, पहले के लोग, पहले की सोच, बस हम उसको क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। पहले की लोग, पहले के सोच। किशोर सर आपको क्या कर रहे हैं भैया, बता रहे हैं। आदिवासी अभी हु हु हा में बात करना है अपने को, ठीक है सर। सर तीन पॉइंट हु हु हा हा, तीन पॉइंट सर हु हु हा हा, okay sir. Sir fourth point who who. A straight line is a line which lies evenly with the points on itself. इसका क्या मतलब हुआ सर, एक स्ट्रेट लाइन एक ऐसी लाइन थी जो सर क्या भैया पॉइंट से मिलके बनती थी। देखो एक स्ट्रेट लाइन किससे मिलके बन रही है भैया, बहुत सारे पॉइंट से मिलकर बन रही है, ऐसा इनका कहना था, ऐसा इनका कहना था। इसमें कौन सी नई बात है यार, ये तो बहुत अच्छे से मालूम है कि हम लोगों ने एक गेम भी खेला है बचपन में। क्या अगर अपने को मान लो, अगर अपने को ए बनाना होता था, ठीक है, तो हम लोग क्या करते थे, ऐसे पॉइंट्स को जोड़ देते थे, याद है? हाँ याद है सर। जैसे कि इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ो, इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ो, इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ो, इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ो और इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ दो, लो बन गया आपके पास ए। ऐसे ही आपके पास जो लाइन बनती है वो बहुत सारे पॉइंट से मिलकर बनती है। तो ये बात भी हो गई। अब ये वाला पॉइंट पढ़ो, a surface is that which has length and breadth only. कोई भी अगर आपके पास एक सरफेस है, अरे आपका टेलीफोन जिसमें हमको देख रहे हो उसमें देखो जरा, वो एक सरफेस कंसीडर होगा या फिर नहीं होगा। अरे जो फोन आपके हाथ में है, जो लैपटॉप आपके हाथ में है, जो आईपैड आपके हाथ में है, उसको देखो आप ध्यान से, उसको देख रहे, देखो ये पूरी लेंथ है, अरे देखो ना ये पूरी लेंथ है, ये पूरी ब्रेड्थ है, देख रहे हो? अरे मेरा हाथ जहां पर है, आप फोन की आप बस साइड को देखो, आप फोन की साइड को देखो, ये पूरी लेंथ कहलाएगी, हाँ, ये पूरी आपके पास ब्रेड्थ कहलाएगी, कहलाएगी ना, हाँ सर। तो बस आपके पास क्या होता है, एक सरफेस जिसकी लेंथ होती है और ब्रेड्थ होती है सिर्फ, और उसकी कुछ भी नहीं होती। The edges of a surface are lines. Clear सी तो बात है सर, सरफेस है, ये पूरा सरफेस है। फिर से अब सरफेस की एजेस, एजेस मतलब ये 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 जिसमें मैं देख रहा हूं ना ऊपर, अरे आपके टेलीफोन के अंदर मेरे को बंद क्यों कर दिया, आपके फोन के अंदर मेरे को बंद क्यों कर दिया? अगर मैं ऊपर देख रहा हूं तो मेरे को एक लाइन दिख रही है आपके फोन में, और अगर मैं ऐसे में देख रहा हूं तो भी मेरे को एक लाइन दिख रही है। तो ये जो लाइन है, ये जो पूरी लाइन है जिसमें मेरे को आपने स्क्वायर में, रेक्टेंगल में क्या कर दिया है, बंद कर दिया है, तो आप इसकी साइड्स को क्या बोलते हो भैया, एजेस बोलते हो, है ना। पहले, पहले के जमाने में क्या बोलते थे भैया, एजेस बोलते थे, अभी भी एजेस ही बोलते हैं। तो एजेस सरफेस की हम लोग क्या बोलते हैं, लाइंस बोलते हैं। जो एजेस होती है ना, अरे भैया ये आपका टेलीफोन है, अरे फोन है लेकिन हम तो इसको टेलीफोन ही कहते हैं। इस टेलीफोन में आप इसको क्या बोलोगे? एज बोलोगे। और इन सबको क्या बोल दोगे? एज, एज, एज। क्लियर है? तो अब आपके पास एक प्लेन सरफेस, एक वो सरफेस होता है which lines evenly with the straight line on itself. मतलब क्या, आपके पास एक प्लेन सरफेस एक वो सरफेस है which lines evenly with the straight lines on itself. जैसे कि आपके पास ये एक प्लेन सरफेस है, प्लेन सरफेस है, तो ये प्लेन सरफेस कैसे बना भैया? बहुत सारी कैसे बना, लाइन से मिलकर बना है, बहुत सारी लाइन से मिलकर बना है आपका ये सरफेस। ठीक है, अभी मैं बनाता जाऊंगा, बनाता जाऊंगा, बनाता जाऊंगा, तो आप देखते जा रहे हो बहुत सारी लाइंस मेरे को यहां पर क्या करनी पड़ रही है, यूज करनी पड़ रही है इस सरफेस को डिफाइन करने के लिए। तो ये जो सरफेस अगर बना है तो बहुत सारी लाइन से मिलकर बना है। क्लियर हो गई बात? अरे क्लियर हो गई, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो। ऐसे ही पूरी लाइन में भर दूंगा तो पूरा एक कौन सा सरफेस बन जाएगा, एक पूरा पिंक सरफेस आपको यहां पर मिल जाएगा। तो एक बार जल्दी से क्या कर लो, इतने का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। आसान चैप्टर है, चैप्टर में ज्यादा कुछ अपने को क्या, ज्यादा कुछ भी नहीं करना है, ज्यादा कुछ भी नहीं करना है इस चैप्टर में, बहुत ज्यादा आसान चैप्टर है। बस अपने को बहुत अच्छे तरीके से सारी चीजों को क्या करना है, समझ के चलना है। हो गया, आ जाऊं आगे की बात कर ले। चलो आगे की बात करते हैं। तो आगे जैसे ही हम लोग बढ़े तो आगे हमारे पास क्या आ गया सर, आगे हमारे पास आ गई कुछ चीजें। आओ आओ, घबराना नहीं है, बिल्कुल भी नहीं घबराना, मैं हूं ना साथ में। If we carefully study these definitions, we will find that some of terms जैसे कि पार्ट, जैसे कि लेंथ, जैसे कि ब्रेड्थ, जैसे कि इवनली, ये सारी को हमको क्या करना पड़ेगा भैया, और भी अच्छे तरीके से फर्दर एक्सप्लेन करना पड़ सकता है, क्योंकि वहां पर आपके पास क्या है, अच्छे से डिफाइन नहीं है। मतलब कि उसने बोला पॉइंट एक क्या है भैया, पॉइंट एक वो चीज है जिसका कोई पार्ट नहीं है। अब ये अगर आप मेरे से पूछोगे सर पार्ट किसका पार्ट, क्या पार्ट, तो वो मैं आपको क्या डिफाइन नहीं कर पाऊंगा। ठीक है, पहले के पहले के जमाने में चल रहे हैं हम लोग, पहले के जमाने में, ठीक है। अब जैसे कि आपको बोला कि एक लाइन एक ब्रेडलेस लेंथ है, तो भैया आप पहले के जमाने को क्या मालूम कि ब्रेड्थ क्या है, पहले के जमाने को क्या मालूम कि लेंथ क्या है। पहले भाई आप लेंथ और ब्रेड्थ के बारे में तो बताओ, तब तो आप लाइन के बारे में बताओगे, ठीक है। याद है, याद है, याद है, हम लोगों ने पॉलिनोमियल शुरू करा था, ठीक है। तो पॉलिनोमियल शुरू करने के लिए किशोर सर ने आपको डायरेक्टली पॉलिनोमियल के बारे में जब समझाया तो आप लोगों को समझ में नहीं आया। तो किशोर सर ने क्या करा था, किशोर सर ने पॉलिनोमियल को समझाने के लिए किसकी मदद ली थी, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन की मदद ली थी।
किसकी मदद ली थी भैया? एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस की मदद ली थी, ठीक है। फिर आपको एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस भी समझ में नहीं आया था तो किशोर सर ने किसकी मदद ली थी? टर्म्स की मदद ली थी, ठीक है, ठीक है, ठीक है। फिर आपको क्या हुआ भैया, अब आप बोल रहे हो सर पॉलिनोमियल ही नहीं समझ में आया, ठीक है, तो पॉलिनोमियल के लिए किशोर सर ने आपको एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन समझाया। अब आप बोल रहे हो भैया एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होता है, फिर किशोर सर ने आपको टर्म्स के बारे में समझाया। फिर अब आप बोल रहे हो सर ये टर्म्स क्या होती है, फिर किशोर सर ने आपको वेरिएबल्स के बारे में समझाया, है ना। फिर आपको किसके बारे में समझाया? कांस्टेंट के बारे में समझाया। अरे पर सर ये वेरिएबल्स और कांस्टेंट क्या होते हैं? फिर आपको वेरिएबल्स के बारे में बताया कि भैया X Y Z A B C आपके वेरिएबल्स होते हैं। फिर आपके कांस्टेंट होते हैं जैसे one two three four five six ये आपके कांस्टेंट, पाई एक कांस्टेंट। तो ये सारी चीजें क्या हुई आपको समझाई। देखो कोई चीज को समझने के लिए कोई चीज को समझना पड़ा, कोई चीज को समझने के लिए कोई चीज को समझना पड़ा, कोई चीज को समझने के लिए कोई चीज को समझना पड़ा। तो ऐसे ही अगर पॉइंट को समझना है तो पहले आप मुझे ये तो बताओ कि ये पार्ट क्या होता है। अगर मेरे को लाइन को समझना है तो ये तो बताओ ब्रेड्थ और लेंथ क्या होती है। अगर भैया मेरे को एक लाइन के बारे में समझना है, एक पॉइंट्स के बारे में समझना है, तो भैया एंड पॉइंट लाइन के पॉइंट्स होते हैं, ये पॉइंट्स क्या होते हैं? तो भैया अगर मेरे को क्या इवनली का मतलब क्या होता है, तो ये सारी चीजों में मेरे को क्या हुआ, दिक्कत हुआ। अगर मेरे को एक सरफेस को समझना है तो भैया ये लेंथ और ब्रेड्थ क्या होती है ये तो बताओ। अगर मेरे को सरफेस की लाइंस के बारे में बात हो रही है तो ये एजेस क्या होती हैं पहले वो तो बताओ। अगर मेरे को एक प्लेन सरफेस के बारे में बात करी जा रही है तो आपको बोला जा रहा है कि भैया ये एक स्ट्रेट लाइन से बन रहा है, है ना, एक सरफेस कैसे बनता है, बहुत सारी लाइन से बनता है, तो ये इवनली का मतलब तो समझाओ। तो ये सारी चीजों के बारे में उन्होंने अच्छे से नहीं समझा पाए थे। आ गई बात समझ में? आ गई सर। तो ये सारी चीजें थी। If we carefully study this definition we will find that some of the terms, जैसे पार्ट हो गया, जैसे लेंथ हो गया, जैसे ब्रेड्थ हो गया, जैसे इवनली हो गया, need to be further explain clearly. यहां पर हमको इन चीजों को क्लियरली देखना पड़ेगा, ठीक है sir. For example in the definition of a point, जब हम लोगों ने पॉइंट के बारे में पढ़ा तो पॉइंट के बारे में हमने ये पढ़ा कि the word part needs to be defined. अगर आपको डिफाइन करना है part as something that occupies area. अब फिर वही बात आ गई कि भैया आपने हमें पॉइंट के बारे में समझाया, हमें समझ में आया कि आपने बोला एक पार्ट वो होता है जिसका कोई पार्ट नहीं होता, a point which has no part, ठीक है। तो मुझे तो दिक्कत आई कि भैया ये पार्ट क्या होता है, ठीक है। तो आपने मुझे इस पार्ट के बारे में समझाया, क्या समझाया? तो आपने मुझे पार्ट के बारे में डिफाइन किया, part as something that occupies area. अब तो मैं और खुजाने लगा अपना सर और बोलने लगा भैया ये एरिया क्या होता है। अब आप तो मुझे और उलझाते जा रहे हो। Then again area has to be defined. अब मेरे को आपको एरिया डिफाइन करना पड़ेगा, फिर मैं आपको कुछ समझाऊंगा, फिर आप पूछोगे भैया ये क्या है, फिर मैं आपको उसको समझाऊंगा तो आप पूछोगे भैया ये क्या है। जैसे कि मान के चलो हम लोगों ने पॉलिनोमियल से स्टार्ट किया था, तो पॉलिनोमियल को समझाने के लिए एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन समझाना पड़ा। क्यों? क्योंकि पॉलिनोमियल समझना था।
अब आप पूछ रहे हो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन क्या हो रहा है, तो मैंने टर्म्स बताए। फिर अब आप पूछ रहे हो टर्म्स क्या होते हैं, फिर मैंने वेरिएबल्स बताए, बोले वेरिएबल्स क्या होते हैं, फिर कोफिशिएंट भी बताए, बोले ये क्या होता है। तो ऐसे चीजों को समझने के लिए आपको और भी चीजें क्या करनी पड़ रही थी, समझानी पड़ रही थी। तो यहां पर हो क्या रहा था, मसला ये फंस रहा था कि we can see that there was a chain of words. यहां पर चेन ऑफ वर्ड्स बनते जा रहे थे, जैसे कि कोई चीज को समझना है तो कोई चीज को दूसरे को समझना पड़ेगा, तो कोई दूसरी चीज को समझना तो कोई तीसरी चीज को समझना पड़ेगा, कोई तीसरी चीज को समझना तो चौथी चीज को समझना पड़ेगा, कोई पांचवी चीज को समझना पड़ेगा। ऐसे यहां पर आपके पास चेन ऑफ वर्ड्स बन जा रहे थे जो कि आपके पास क्या भैया डिफाइंड नहीं थी। तो आपके पास ऐसे बहुत सारे चेन ऑफ वर्ड्स बन जा रहे थे विच रिमेन अनडिफाइंड। समझ गए बात को? तो हम लोग उसको क्या कर रहे थे, डिफाइन नहीं कर पा रहे थे। तो आपके पास जो मैथमेटिशियन थे ना, मैजिशियन नहीं रहे, mathematician agreed to leave some geometric terms undefined. तो यहां पर वो लोग भी हार मान गए और उन्होंने बोला भैया मैथमेटिशियन ने एग्री कर गए वो लोग कि यहां पर आपके पास ज्योमेट्री में कुछ चीजें अनडिफाइंड होती हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं ए ऐसा ही क्यों बनता है, तो अब आप मुझे थोड़ी ना बता पाओगे कि ए ऐसा ही क्यों बनता है। भैया ये चीज को कौन डिफाइन कर पाएगा, ये तो यूनिवर्सल ट्रूथ है कि हम लोग ए को ऐसे ही बनाएंगे, बात खत्म। ठीक है, है ना? समझ गए बात को? समझ गए सर। चलो अब आपके पास अनडिफाइंड टर्म्स किसके, ज्योमेट्री के। अब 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 जैसे कि मैंने अभी आपको बताया थोड़ी देर पहले कि आपके पास कुछ कुछ चीजें क्या हो गई, अनडिफाइंड रह गई, तो वो अनडिफाइंड टर्म्स को हम लोग क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। देखो, set of elements in geometry are points, are point line and plane. अब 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 set of elements, set of elements geometry में, जैसे पॉइंट, लाइन, प्लेन। अब बात को ध्यान से समझना, these terms are undefined. ये सारी टर्म्स क्या हो गई भैया, अनडिफाइंड रह गई। क्यों? But can be visualised by certain practical situation. पर हम इनको क्या कर सकते हैं, हम इनको विजुअलाइज कर सकते हैं कुछ प्रैक्टिकल सिचुएशन से। जैसे कि अब आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे किशोर सर। पॉइंट क्या होता है sir? It has neither length nor breadth nor thickness, it is represented by a fine dot. ये तो बहुत अच्छी बात बताई, लेकिन ये तो बताओ कि भैया लेंथ क्या होती है, ब्रेड्थ क्या होती है, थिकनेस क्या होती है। उन्होंने बोला नहीं, हम अभी बहुत बड़े डिस्प्रेशन में, हम इस बारे में कुछ बात नहीं करेंगे, हम बस आपको इतना बता दिए कि भैया एक पॉइंट वो होता है जिसकी लेंथ नहीं होती, जिसकी ब्रेड्थ नहीं होती, जिसकी थिकनेस नहीं होती, उसको सिर्फ रिप्रेजेंट किया जाता है फाइन डॉट से। बोले अच्छा, अगर कोई पूछने आया तो उसको थपड़ा मार दिया जाता था। क्यों? क्योंकि भैया बोले ना कि वो अनडिफाइंड है। क्या तू भी अनडिफाइंड को पूछ रहा है? मैं बोल रहा हूं भाई वो अनडिफाइंड है, फिर भी तू पूछ रहा है। अरे भाई वो अनडिफाइंड है, वो पॉइंट की अगर बात कर रहे हैं तो वो आपके पास नीदर लेंथ, मतलब कि उसकी लेंथ नहीं होती, उसकी ब्रेड्थ नहीं होती, उसकी थिकनेस नहीं होती, उसको सिर्फ एक फाइन डॉट से बनाया जाता है। कितनी बार समझाऊं कि उसको सिर्फ एक फाइन डॉट से बनाया जाता है, बात खत्म। सिर्फ और सिर्फ फाइन डॉट से बनाया जाता है, ज्यादा भेजा मत खा, ऐसा बोला जाता था वहां पर।
अरे ऐसा मैं नहीं बोल रहा, ऐसा वो लोग बोलते थे कि भैया मैंने तेरे को बताया ना पॉइंट के बारे में, बस अब इसको तू अनडिफाइंड छोड़ना, ठीक है। अब सर अगर हमें लाइन के बारे में बताया जाता था तो अब लाइन आपके जैसे कि वहां पर हमने देखा था कि ends of a line are called points, है ना, एंड्स ऑफ अ लाइन। अब यहां पर आप लोग एक थोड़ी नजर मारो, यहां पर अगर आपने देखा होगा तो यहां पर मैंने बोला था क्या क्या क्या, the ends of a line are points. अब एंड्स ऑफ अ लाइन क्या होते हैं, पॉइंट्स होते हैं, ठीक है। अब यहां पर पढ़ो, वहां पर अच्छे से डिफाइंड नहीं है भैया, एंड लाइन के क्या होते हैं, पॉइंट्स होते हैं, ठीक है। अब लाइन को अच्छे से डिफाइन किया गया, देखो क्या, if we fold a piece of paper, अब आप एक पेपर उठा लो हाथ में, उठा लिया, अब उसको फोल्ड कर दो, फोल्ड कर दिया, अब आपको एक क्रीज बनती हुई नजर आ रही होगी जो आपकी क्या हो गई, एक लाइन हो गई। अरे बहुत शानदार sir. A line cannot be drawn fully on the paper because it extends undefinedly, undefinitely in both sides. समझना, बहुत ज्यादा ध्यान से समझना। अगर आपने क्या किया, पीस ऑफ पेपर को फोल्ड किया तो आपके पास बनी होगी क्रीज, कहां पर सर, पेपर में, जो रिप्रेजेंट क्या कर रही है, एक लाइन को रिप्रेजेंट कर रही है। अगर line can not be drawn fully on the paper because it extends indefinitely in both the direction, मतलब क्या सर, यहां पर आपके पास एक लाइन इसलिए नहीं बन रही क्योंकि सर अगर हमने क्रीज ऑफ पेपर को मोड़ा तो जो आपके पास पेपर की क्रीज बनी है, जो आपके पास सर क्रीज बनी है वो तो दोनों डायरेक्शन से क्या कर रही है, एंड ही नहीं है सर उसका। तो लाइन का हम लाइन को समझा दिया कि भैया लाइन एक वो चीज है कि जब आप पेपर को फोल्ड करोगे जो आपकी क्रीज बनेगी वो आपका लाइन है, है ना, उसको आप लोग फुली नहीं बना सकते हो क्योंकि पेपर आपका इनडेफिनेटली होता है बोथ डायरेक्शंस में। लाइन आपकी क्या होती है भैया, इनडेफिनाइट होती है, आप उसको डिफाइन नहीं कर पाओगे। अगर आपसे पूछा जाए पांच सेंटीमीटर की लाइन सेगमेंट बनानी है तो आप पांच सेंटीमीटर की लाइन बना दोगे, लेकिन भैया हम लोग पेपर पे क्यों इतनी दूर तक चले आ रहे हैं, क्योंकि वो इनडिफाइंड लेंथ है, इनडिफाइंड लेंथ। क्लियर हो गई बात? हाँ सर क्लियर हो गई। तो मजा आ रहा है समझने में? समझने में बहुत मजा आ रहा है सर। तो these terms are called undefined because the terms used in definitions of a point, line, plane further needed an explanation और नीडेड टू बी डिफाइंड। यहां पर आपके पास जो आपको कुछ टर्म्स मिली उसको अनडिफाइंड कह दिया गया। क्यों? क्योंकि जो आपको टर्म्स मिली वो आप डेफिनेशंस में यूज करते हो, है ना। जो आपको जैसे टर्म्स मिली अभी, जैसे कि अगर आपको पॉइंट को डिफाइन करना है तो वो अनडिफाइंड एक तरीके से मेरे लिए, अगर आपको लाइन को डिफाइन करना है तो वो अनडिफाइंड है, प्लेन को डिफाइन करना है तो ये सारी अच्छे अच्छे क्या हुई भैया, डिफाइंड ही नहीं हुई। इनको और एक्सप्लेनेशन चाहिए था, अच्छा फर्दर एक्सप्लेनेशन चाहिए था और नीडेड टू बी डिफाइंड, और इनको क्या किया गया, डिफाइन किया गया। So to define one thing you need to define many other things. याद करो, याद करो, याद करो, हमने तो कहां से पॉलिनोमियल्स को समझना था, हमने तो वेरिएबल्स कोफिशिएंट से शुरुआत करी थी, याद है ना।
तो अगर आपको कुछ एक चीज को समझना था, you need to define many other things, तो आपको और भी बहुत सारी चीजों के बारे में पहले समझना चाहिए, पहले समझना पड़ता था। And you may get a long chain of definitions without an end. अब किसी चीज को समझना तो किसी दूसरी चीज को समझो, किसी दूसरी चीज को समझना तीसरी चीज को समझो, तीसरी चीज को समझना तो चौथी, पांचवी। अच्छा, शुरुआत कहां से हुई है? पहली चीज से। हम इतनी सारी चीजों को क्यों समझे? शुरुआत अगर यहां से हुई तो हम इतनी सारी चीजों को क्यों समझे? तो आपको इत-, कोई भी एक चीज को अगर समझना होता था तो आपको बहुत सारी चीजों के बारे में पढ़ना पड़ता था। जैसे पॉइंट के बारे में अगर पढ़ाया तो पॉइंट क्या होता है? एक पार्ट होता है। पॉइंट क्या होता है? एक पार्ट होता है, एक पार्ट नहीं होता। A point which has no part. अच्छा, पार्ट होता है तो पार्ट के बारे, पार्ट को डिफाइन करना था तो एरिया को डिफाइन किया। अब एरिया को डिफाइन करना तो लेंथ और ब्रेड्थ। अभी लेंथ और ब्रेड्थ क्या होती है भैया? तो ये सारी चीजें अनडिफाइंड रह गई, इनको डिफाइन नहीं किया गया। Euclid assumed certain property which were not be proved, ठीक है ना, जिसको आपने प्रूव नहीं किया। तो यूक्लिड ने अज्यूम कर लिया कि हाँ भैया ऐसी कुछ चीजें होती हैं जिसको हमें प्रूव करने की जरूरत नहीं है, और इन अजम्पशन को क्या कह दिया भैया? Are actually, uh, obvious universal truth. क्या बोल दिया भैया? इन, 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 इन अजम्पशन को उसने मान लिया कि हाँ चल ठीक है भाई, तू तो सत्य वचन है, यूनिवर्सल ट्रुथ है, ठीक है। He divided them into two types. अब सबको मालूम है कि कौन आने वाला है, हाँ अक्खा पब्लिक को मालूम है कि कौन आने वाला है, एग्जाम्स एंड पोस्टुलेट आने वाला है, ठीक है। तो ये बात समझ गए क्या? तो हमने उनको मान लिया कि भैया वो यूनिवर्सल ट्रुथ है। वो क्या है? हम ऐसे अजम्पशन जिनको हम नहीं प्रूफ कर पा रहे, हम उनको क्या बोल देते हैं भैया? ऑब्वियस यूनिवर्सल ट्रुथ। और कुछ कुछ को बोला गया था यहां पर। आजा आजा आजा, आगे बढ़ते हैं। अब आती है बात स्टेटमेंट्स की। अब ये सर स्टेटमेंट्स क्या होते हैं? क्या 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 ये स्टेटमेंट्स क्या होते हैं? अब देखो ये स्टेटमेंट्स क्या होते हैं। तो सर एक सेंटेंस, एक sentence which can be जज टू बी ट्रू और फॉल्स is called क्या आपके स्टेटमेंट्स। अब यहां पर तीन स्टेटमेंट्स लिखे हुए हैं, इसके बारे में तो मैं आपको समझा दूंगा, आगे के तीन के बारे में आप समझाना। जैसे कि कुछ example, the sum of the angles of a triangle is 180 degree. सब लोग जानते हैं, सब लोग जानते हैं, आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं कि भैया सम ऑफ एंगल्स एक ट्रायंगल में 180 डिग्री होता है। ये ट्रू स्टेटमेंट है। हाँ, ये ट्रू स्टेटमेंट है कि एक ट्रायंगल पे बनने वाले तीनों एंगल का सम कितना होता है आपके पास, बनने वाले तीनों एंगल का सम होता है आपके पास कितना, 180 डिग्री। ये सब लोग जानते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, ये आपका एक ट्रू स्टेटमेंट हो जाएगा कि भैया ये तो सही बात है, ये तो सही बात है। आ जाओ, The sum of the angles of a quadrilateral is 180 degree. <laughs> Quadrilateral का सम ये बोल रहा है कितना भैया, 180 डिग्री। अरे कहां से भैया, कहां से? यहां पर तो आपके पास चार एंगल होंगे और चारों एंगल का सम कितना होता है, कोई बताना जल्दी। इन चारों एंगल का सम होता है sir angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equals to sir आपके पास होना चाहिए 360 डिग्री। और ये कितना बोल रहा है, ये बोल रहा है 180 डिग्री। ये पिटेगा क्या? तो आपन ने क्या बोल दिया इसको कि भैया सम ऑफ एंगल्स क्वाड्रिलेटरल में 180 डिग्री नहीं होता, ये आपके पास एक गलत स्टेटमेंट है। जरा इसको देखो, देखा sir, sir x plus four is greater than fifteen. अरे भैया ये एक सेंटेंस है, ये एक स्टेटमेंट नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो अब x की वैल्यू क्या है सर, मैं तो बोल रहा हूं कि x की वैल्यू वन है। लो मैं तो बोल रहा हूं कि x की वैल्यू वन है, चल ठीक है x की वैल्यू वन भी नहीं, x की वैल्यू चल थ्री ले ले, तो x की वैल्यू सर थ्री है, तो थ्री और फोर कितना हो गया सेवन, सेवन कहां बड़ा होता है सर पंद्रह से? नहीं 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 नहीं, ये जो भी है सर ये एक सेंटेंस है पर ये एक स्टेटमेंट नहीं है, क्योंकि यहां पर x की एक पर्टिकुलर वैल्यू नहीं है। अच्छा अब x की जगह पे अगर आपको मैं बोल रहा हूं कितना 18, तो 18 और 4 कितना हो गया 22। हाँ अब 22 बड़ा है सर 15 से, तो ये आपका क्या कहला जाएगा, एक सेंटेंस कहला जाएगा, पर ये एक स्टेटमेंट नहीं कहलाएगा, क्योंकि यहां पर आपके पास x की एक पर्टिकुलर वैल्यू नहीं दी है, ध्यान रखना। समझ गए बात को पक्का? आगे बढ़े। अब ये तीन के तीन क्वेश्चन जाएंगे केटीक्यू में, और आपको ये बताना है कि ये स्टेटमेंट है, आपको ये बताना है ये आपके स्टेटमेंट है या फिर नहीं है, स्टेटमेंट है या फिर नहीं है। ये हो जाएगा आपका केटीक्यू किशोर तेजवानी क्वेश्चन, जो कि आते हैं होमवर्क में, और इसका आंसर आता है सीएस में, बोले तो कमेंट सेक्शन में। क्लियर है? ये तीन के तीन आपको बताने हैं बाकी के कि आपके स्टेटमेंट होंगे या फिर नहीं होंगे। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो इसका, ले लिया। बस आज के लिए तो सिर्फ इतना ही था। अब मिलते हैं अगली बार जिसमें हम लोग समझेंगे एक्सियम्स एंड पोस्टुलेट को। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। हम आपको कुछ और जानकारी देना चाहते हैं जो हमारे टॉप कोर्सेज के बारे में है, जो कि इंग्लिश और हिंदी मीडियम में अवेलेबल है। पहली बात तो ये कि आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है जल्दी। अभी तक तो लाइक कर दिया होगा मेरे ख्याल से, हाँ हाँ अभी तक तो कर दिया होगा। अगर आप लोग cbsE बोर्ड से और इंग्लिश मीडियम से, तो आप लोगों के लिए है यही वाला चैनल, अरे जिस पे अभी मेरे को देख रहे हो, Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल, जहां पे आपको पढ़ाया जाता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी एकदम मजेदार और फ्री में। साथ ही साथ यहाँ पे आपको ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन तो मिलते ही है। ये रहा हमारा यूट्यूब चैनल। आप प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पे आपको सारे ही टीचर के, सारे ही सब्जेक्ट के, सारे ही क्लासेस के, सारे ही चैप्टर के, सारे ही टॉपिक्स के भी सब टॉपिक्स आपको एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में वीडियोस मिल जाएंगे। कम्युनिटी के ऑप्शन पे जाएंगे तो वहां पे आप अपनी आंखों को जमा लीजिए, क्योंकि वहां पर आता है भैया Magnet Brains का अपडेट। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, Grab E-Notes के ऑप्शन में जाओगे तो यहां से आप हमारे ई नोट्स अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो तब तक करते रहिए जब तक ये वीडियो एंड नहीं हो जाता। साथ साथ में आप हमें फॉलो कर सकते हो Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। ई नोट्स या ई बुक्स अगर अवेल करने तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ ही साथ अब अगर मैं आपको एक बात और बताऊं तो अगर आप लोग हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं और अगर आप लोग कोचिंग की फीस को अफोर्ड नहीं कर पा रहे तो दिक्कत लेने की बात नहीं है, Magnet Brains लेके आया है आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको मिल जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी cover up with Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आप बढ़िया तरीके से हिंदी मीडियम चैनल को एक बार विजिट जरूर करिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज की पढ़ाई करते रहें क्योंकि वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.